Hello friends, so friends, काफ़ी सारे योनो यूजर्स और Yono lite यूजर्स बार बार सवाल करते हैं, हमसे क्वेश्चन किया करते हैं कि भाई कोई ऐसा तरीका है जिससे कि मैं अपने ब्रांच को घर बैठे ही चेंज कर सकूं। यानी कि अभी मेरा जो अकाउंट है, जो खाता है, जिस बैंक अकाउंट में है, अब मैं उस बैंक अकाउंट से दूसरे बैंक में, दूसरे ब्रांच में अपना अकाउंट ट्रांसफ़र करना चाहता हूं। क्या ये पॉसिबल है, क्या ये हो सकता है घर बैठे? तो दोस्त आज इस वीडियो को complete dekhna, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको Yono lite एप्लीकेशन के थ्रू बैंक अकाउंट को ट्रांसफ़र करने का complete process बताने वाला हूं। वैसे अगर आप योनो SBI यूज करते हैं और आप चाहते हैं योनो SBI पर भी वीडियो बने तो आप मुझे कमेंट करना, तो उस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा और complete process बताऊंगा कि योनो SBI में भी आप कैसे अपने ब्रांच को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लोग Yono lite यूजर हैं तो इस वीडियो को complete dekhna, क्योंकि ये वीडियो आज नहीं तो कल जरूर काम आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप लोगों को कभी भी बैंकिंग से रिलेटेड किसी भी प्रकार की समस्या आती है या फिर किसी भी प्रकार का जानकारी लेना चाहते हैं किसी भी टॉपिक के रिगार्डिंग, तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं या फिर आप मुझे Instagram पर फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पर जाकर के आप फॉलो कीजिए, सपोर्ट कीजिए और अपना प्रॉब्लम वहां पर रखिए ताकि मैं आपको रिप्लाई दे सकूँ, उसका सॉल्यूशन बता सकूँ। सो प्लीज़ जल्दी से जल्दी विजिट कीजिए Instagram अकाउंट को और फॉलो कर लीजिए। बात करते हैं मेन पॉइंट की। काफ़ी सारे यूजर्स को अक्सर हाँ कभी ना कभी अपना बैंक ब्रांच चेंज करना होता है, किसी रीजन बस कहीं चले जाते हैं। मान लीजिए अभी मैं बिहार में हूँ तो मुझे उत्तर प्रदेश जाना पड़ेगा, या फिर अभी मैं बेगूसराय जिला में रहता हूँ तो हो सकेगा, हो सकता है मुझे मुंगेर जाना पड़ जाए। मतलब कि रीजन कुछ भी हो सकते हैं, आपके अलग अलग रीजन हो सकते हैं। तो उस रीजन से अगर आप अपने बैंक अकाउंट को चेंज करना चाहते हैं, यानी कि खाते को एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, चूँकि बहुत सारे लोग चाहते हैं यार, लेकिन उनको मालूम नहीं है कि आखिर में घर बैठे ये पॉसिबल है या नहीं, और अगर पॉसिबल है तो कैसे। तो दोस्त आज इस वीडियो को एंड तक देखते रहना, आपको complete process बताया जाएगा और आप भी सही तरीके से समझ जाओगे कि कैसे बैंक ब्रांच को ट्रांसफर किया जाता है। तो सबसे पहले आप क्या कीजिए, अपने मोबाइल में Yono lite एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद इस तरह का यूजर इंटरफेस दिख जाएगा। अब यहाँ पर आपको देखिए कुछ इस तरह का पॉपअप आ गया, टेक्निकल इशू का आपको ओके कर देना है और फिर से इसे ओपन करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इजी पिन डाल करके, यानी कि एम पिन डाल करके लॉगिन हो जाइए। लॉगिन करने के बाद आपको इस तरह का पेज दिख जाएगा। अब यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे ऑप्शंस दिख रहे होंगे, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। उसके बाद अब आपको यहाँ पर सर्विसेज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। देखिए ये रहा सर्विसेज, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, नया पेज आ जाएगा ऊपर में सर्विसेज वाले ऑप्शन में, ठीक है। तो यहीं पर देखिए काफ़ी सारे ऑप्शन है, जैसे कि स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन, ऑनलाइन नॉमिनेशन, ठीक है। तो आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा ट्रांसफर ऑफ सेविंग अकाउंट, ये रहा, इस पर आपको क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद इस तरह का पेज आ जाएगा। अगर आपको अकाउंट कई सारे हैं तो यहाँ पर आपको अकाउंट दिख जाएंगे। सबसे पहले आपको अकाउंट सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा, तो आप इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपके बैंक में दो चार अकाउंट हैं तो चारों अकाउंट यहाँ पर दिख जाएगा। तो मेरा सिर्फ एक अकाउंट है तो मैं एक अकाउंट को अपना सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद आपके अकाउंट का पूरा डिटेल्स यहाँ पर दिख जाएगा, जैसे कि account number, account type, branch name. Okay, तो ब्रांच नेम तो आपको दिख गया, लेकिन नीचे में देखिए एक ऑप्शन है इंटर न्यू ब्रांच कोड, मतलब कि जिस ब्रांच में अब आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं अपने खाते को उस ब्रांच का कोड यहाँ पर डाल दीजिए। उसके बाद गेट ब्रांच नेम पर क्लिक कर दीजिए। सो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ब्रांच कोड डाल दिया। आपको ब्रांच कोड पता होना चाहिए जिस ब्रांच में आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं अपने खाते को। लेकिन यहाँ पर ध्यान देना आपको पड़ेगा कि आपके बैंक का जो ब्रांच कोड है वो कौन सा है। लेकिन अगर आप योनो एसबीआई एप्लीकेशन से ट्रांसफ़र करेंगे अपने Bank branch को तो इतना आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, उसका एक अलग प्रोसेस है। मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा अगर आप लोगों का ज़्यादा कमेंट रहा तो, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर गेट ब्रांच नेम पर क्लिक किया तो यहाँ पर न्यू ब्रांच नेम बेगूसराय आ चुका है। उसके बाद I accept यहाँ पर कर देना है और सबमिट। तो जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करोगे क्लिक तो यहाँ पर देखिए ऊपर में आपको सेलेक्ट अकाउंट, उसके बाद account number, account type, branch name, पहले का जो ब्रांच नेम है वो दिख जाएगा। उसके बाद न्यू ब्रांच कोड ये रहा, न्यू ब्रांच नेम बेगूसराय और डिलीवरी मोड ऑनलाइन, ठीक है। इस तरह का पेज आ जाएगा। उसके बाद अब आपको कंफर्म पर क्लिक करना है। तो जैसे ही कंफर्म पर क्लिक करोगे तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको डाल देना है, ठीक है। जैसा कि देखिए यहाँ पर ओटीपी मुझे आ चुका है, उस ओटीपी को यहाँ पर डाल देना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करोगे, दोस्त मैं अपना खाता ट्रांसफ़र नहीं करना चाहता, मैं आपको सिर्फ बताने के लिए इतना प्रोसेस किया है कि आप जैसे ही यहाँ पर ओटीपी डाल के सबमिट पर क्लिक करोगे तो आपको एक पॉपअप मैसेज आ जाएगा कि आपने जो खाता ट्रांसफ़र करने के लिए रिक्वेस्ट दर्ज किया है वो प्रोसीड हो चुका है, मतलब कि आपका खाता ट्रांसफ़र हो चुका है। उसके बाद आप जब दोबारा योनो एसबीआई एप्लीकेशन या फिर Yono lite application में अपना खाता चेक करोगे ना तो आपको दिखा दिया जाएगा कि आपका खाता किस बैंक अकाउंट में है। तो ये छोटा सा प्रोसेस है, इस प्रोसेस की हेल्प से आप बिना बैंक जाए, बिना भागदौड़ किए घर बैठे ही अपने अकाउंट को एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है दोस्त अब आप लोग अच्छी तरह से समझ गए होंगे, लेकिन फिर भी अगर आपके माइंड में किसी भी प्रकार का सवाल रह गया हो तो नीचे कमेंट जरूर कर देना। तो आज बस इतना ही।
सो I hope friends आज की यह वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी और साथ ही आपको नॉलेज भी काफ़ी अच्छी मिल गई होगी। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन है उसे जरूर दबा देना, और अगर आप लोग मेरे को पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा देना ताकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और हाँ, इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर जरूर कर देना। तो फिर मिलता हूँ आपसे फिर से किसी नेक्स्ट प्लस नॉलेजेबल वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।